हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। बेटा जीओसी के अगले लेक्चर में अपन एरोमेटिसिटी कवर करने वाले हैं, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक होता है ये, ध्यान से देखना जरा। स्वागत है सभी लोगों का एरोमेटिसिटी में। एरोमेटिसिटी में एक्चुअल में होता क्या है, किसी भी कंपाउंड की स्टेबिलिटी को बताने के लिए क्राइटेरिया होता है एरोमेटिसिटी। तो आपको पहले ये चेक करना आना चाहिए कि कंपाउंड एरोमेटिक है या नॉन एरोमेटिक है या एंटी एरोमेटिक है। ये कंपाउंड हम चेक करना सीखते हैं और फिर हम उसके अकॉर्डिंग स्टेबिलिटी के बारे में कमेंट करते हैं। समझ गए बात को? चलो तो ध्यान से देखना जरा। अगर मैं आपके सामने एरोमेटिसिटी की कुछ कंडीशन लिखूं तो बहुत सिंपल सिंपल सी कंडीशन है। क्या कोई भी कंपाउंड आपको बेटा दिया जाए तो सबसे पहले आपको चेक करना है कंपाउंड मस्ट बी साइक्लिक। क्या चेक करना है बेटा? सबसे पहले साइक्लिक होना चाहिए। अब ये कैसे देखोगे, आपको दिख जाएगा ना, रिंग होगी। अगर रिंग दिख रही है इसका मतलब साइक्लिक है, ठीक है। सेकंड नंबर पे आपको चेक क्या चेक करना है, कॉन्जुगेशन। क्या चेक करोगे बेटा? कॉन्जुगेशन। आपने क्या देखा? कॉन्जुगेशन देखा। जैसे ही आपने कॉन्जुगेशन देखा मतलब आपको पता चल गया कि हाँ कॉन्जुगेशन कैसे देखोगे, मैंने आपको बता रखा है ना। अरे यार भूल गए। एक एटम हो ए, दूसरे एटम बी से कनेक्टेड है और बी वाला तीसरे एटम सी से कनेक्टेड है, डबल बॉन्ड लगा हुआ है, लोन पेयर सिंगल डबल, ऐसे कॉन्जुगेशन पढ़ सकते हो। ये मैंने रेजोनेंस में बताया था आपको, है ना। आप कॉन्जुगेशन ऐसा देख सकते हो प्लस सिंगल डबल, या आपको कॉन्जुगेशन ऐसा मिल सकता है क्या, नेगेटिव सिंगल डबल, नेगेटिव का मतलब लोन पेयर होगा इसके पास, सिंगल डबल ऐसा दिख सकता है। और कैसा मिल सकता है, alternate double, A double B single C double D. और कैसा मिल सकता है, A vacant orbital single B double C. इस तरीके से कॉन्जुगेशन आपको मिल सकते हैं। बताए थे मैंने आपको कॉन्जुगेशन जब पढ़ाया था, है ना। तो ये कॉन्जुगेशन है। तो कॉन्जुगेशन में रिंग का हर एटम आना चाहिए। क्या आना चाहिए बेटा? रिंग का हर एटम कॉन्जुगेशन में आना चाहिए। तीसरे नंबर पे आ जाओ। तीसरी कंडीशन क्या है? प्लेनरिटी। प्लेनर होना चाहिए। प्लेनर कैसे चेक करोगे? तीन सिग्मा जीरो लोन पेयर सम तीन sp2 हाइब्रिडाइजेशन, ऐसे देख लो, या तीन सिग्मा या दो सिग्मा, दो सिग्मा एक लोन पेयर सम थ्री sp2 हाइब्रिडाइजेशन। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में सिखाया था हाइब्रिडाइजेशन वगैरह, है ना। तो आप क्या करोगे, ये कंडीशन चेक करोगे, क्या साइक्लिक है कि नहीं है, कॉन्जुगेटेड है कि नहीं है, प्लेनर है कि नहीं है। अगर आपने ये तीन कंडीशन देखी और बेटा ये तीनों कंडीशन पास हो गई तो चौथी कंडीशन में आपकी क्या आएगी? अगर चौथी कंडीशन ऐसी आती है क्या, four N plus two pi electrons आते हैं, इसको क्या बोलते हैं बेटा, हकल्स रूल। अभी मैं एग्जांपल से सिखाऊंगा आपको, है ना।
हकल्स रूल बोलते हैं इसको। अगर हकल्स रूल को फॉलो करेगा तो कंपाउंड क्या है? एरोमेटिक है। अब यहां पर ये एन की वैल्यू आप अपनी तरफ से पुट करते हो जीरो, अगर जीरो रखी तो कितना आएगा? टू पाई इलेक्ट्रॉन आएगा। अगर एन बेटा तुमने वन रखा क्या आएगा? सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन आएगा। अगर एन तुमने टू रखा तो क्या आएगा? टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स आएगा। अगर ये सिस्टम आता है तो हम बोल देते हैं ओवरऑल सिस्टम इज एरोमेटिक। तो फोर्थ रूल क्या चेक करना है? हकल्स रूल। हकल्स रूल का मतलब दो पाई इलेक्ट्रॉन, छह पाई इलेक्ट्रॉन, दस पाई इलेक्ट्रॉन अगर आपके आते हैं, है ना। अब ध्यान से देखना, तुम्हारी कंडीशन अगर तीनों पास हैं, चौथी कंडीशन आपकी ये वाली नहीं आ रही है, इसके अलावा चौथी कंडीशन ऐसी आ रही है कि फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स हुए, ध्यान से सुनना, four pi four n pi electrons हुए, कितने? फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन्स हुए, यहां पर एन क्या लोगे? वन, तो कितना आ जाएगा? फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स। अगर एन बेटा तुमने कितना लिया? टू, तो क्या आ जाएगा यहां पर? एट पाई इलेक्ट्रॉन्स। अगर एन तुमने लिया यहां थ्री तो क्या आ जाएगा? ट्वेल्व पाई इलेक्ट्रॉन्स। मतलब चार का मल्टीपल आता है। अगर चार का मल्टीपल आएगा तो हम क्या बोलेंगे इसको? एंटी एरोमेटिक। क्या बोलेंगे? एंटी एरोमेटिक। समझ गए? तो तीनों कंडीशन अगर आपकी पास हो रही है तो चौथी कंडीशन क्या होगी? या तो ये होगी या ये होगी। अगर तुम्हारी, ध्यान से सुनना, अगर तुम्हारी पहली, दूसरी और तीसरी में से कोई भी एक कंडीशन फेल हो जाती है तो सिस्टम क्या हो जाता है? नॉन एरोमेटिक। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, क्या यहां लिख देता हूं मैं, if any one from first three condition, first three condition is fail, तो क्या हो जाएगा? नॉन एरोमेटिक। क्या हो जाएगा? नॉन एरोमेटिक। और अब ये जो कंपाउंड है एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक, इनकी हम स्टेबिलिटी कंपेयर करा लेते हैं। बेटा एरोमेटिक कंपाउंड्स ज्यादा स्टेबल होते हैं कंपेरिजन टू नॉन एरोमेटिक, और एंटी एरोमेटिक सबसे कम स्टेबल होते हैं, ये ध्यान रखना आप, है ना। तो अगर मैं आपके सामने यहां पर स्टेबिलिटी की बात करूं, किसकी? स्टेबिलिटी की बात करूं, तो स्टेबिलिटी में एरोमेटिक सबसे ज्यादा, फिर नॉन एरोमेटिक, फिर एंटी एरोमेटिक। याद कर लेना इसको अन्ना से अन्ना, ठीक है, समझ गए कहानी? तो ये बेसिक रूल हैं, लेकिन क्वेश्चन आपको इस रूल से ऐसे डायरेक्ट नहीं करना, मैं अपना वाला तरीका बताऊंगा, बहुत सिंपल सा, एकदम सिंपल तरीका है ना, उससे करेंगे। आप ये कंडीशन आराम से पॉज करके नोट कर लो, फिर मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करना सिखाता हूं, ठीक है। चलें आगे।
अब देखो बेटा, कमेंट ऑन एरोमेटिसिटी। अब आपको कमेंट करना है एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक है या आपका एंटी एरोमेटिक है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, एक एक करके सारी कंडीशन लिखेंगे। पहली कंडीशन क्या थी आपकी? फर्स्ट कंडीशन साइक्लिक। बताओ जरा, पहली कंडीशन साइक्लिक है क्या? दिख रही है रिंग? अरे बेटा रिंग नहीं दिख रही तुम्हें? अरे साफ साफ दिख रहा रिंग है। तो ये पहली कंडीशन फुलफिल। दूसरी बताओ, कॉन्जुगेशन है क्या? कैसे? मैंने बोला डबल, कैसे? मैं यहां से बोल रहा हूं डबल। डबल मतलब मैंने ये बोल दिया, ये दोनों कार्बन काउंट हो गए। डबल बोलते ही ये दोनों कार्बन काउंट हो गए। सिंगल बोला तो ये भी हो गया, डबल बोला तो ये हो गया, सिंगल बोला तो ये हो गया, डबल बोला तो ये हो गया। अल्टरनेट डबल बॉन्ड आ रहे हैं, बहुत बढ़िया, अल्टरनेट डबल बॉन्ड आ रहे हैं मतलब कॉन्जुगेशन है। तीसरा, क्या प्लेनर है? प्लेनर के लिए रिंग में इन्वॉल्व, किसका कह रहा हूं ध्यान सुनना, रिंग के बाहर एटम से मतलब नहीं है, रिंग में इन्वॉल्व एटम का हाइब्रिडाइजेशन sp2 होना चाहिए हर एक का। ध्यान से देखना, मैं यहां पर ऐसे लिख रहा हूं, इधर मैं थोड़ी देर के लिए H बाहर निकाल सकता हूं, तो बताओ इस कार्बन पर कितने सिग्मा बॉन्ड हैं? तीन सिग्मा हैं, ये तो पाई है ना, तीन सिग्मा पर क्या आएगा? sp2। और ऐसा हर एक कार्बन पर होगा, और ऐसा हर एक कार्बन पर होगा। यहां भी तीन सिग्मा क्यों, यहां भी H लिखोगे बाहर, यहां भी H बाहर करके लिखोगे, यहां भी, यहां भी, यहां भी, तो हर एक का हाइब्रिडाइजेशन sp2 आना ही आना है, तय है ये, है ना। तो तीसरी कंडीशन भी क्या हो गई? फुलफिल हो गई। अब चौथी कंडीशन कैसे चेक करना, ध्यान से सुनना। अगर तुम्हारी कंडीशन नंबर वन, टू और थ्री तीनों पास हो गई तो चौथी कंडीशन कैसे चेक करेंगे हमारे स्टाइल में देखना। हम ऐसे चेक करते हैं चौथी कंडीशन। देखो कितने पाई बॉन्ड हैं, तीन पाई बॉन्ड है ना, देखो एक पाई बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड, तीन पाई बॉन्ड। अगर बेटा तीन पाई बॉन्ड है तो कितने पाई इलेक्ट्रॉन है? सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स। कितने हैं बेटा? सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स। और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या होता है? बहुत बढ़िया, very good, very good, aromatic होता है। सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन क्या होता है? एरोमेटिक होता है, ऐसे लिख रहा हूं मैं, है ना। तो पहले वाले का आंसर क्या आएगा? एरोमेटिक आएगा। बात समझ में आई कैसे चेक करना है? अरे बहुत सारे सवाल लाया हूं आपके लिए, देखो अभी चलो शुरू करें। अगला बताना इसके लिए, पहली कंडीशन क्या ये साइक्लिक है? यस है। दूसरी कंडीशन, क्या इसमें कॉन्जुगेशन है? बताओ क्या इसमें कॉन्जुगेशन है? ध्यान से देखना, मैंने प्लस बोला तो ये कार्बन काउंट हो गया, ठीक है, मैंने सिंगल बोला ये कार्बन काउंट हो गया, मैंने डबल बोला ये कार्बन काउंट हो गया, इस तरीके से। तो प्लस बोलते ही ये कार्बन, सिंगल बोलते ही ये कार्बन, डबल बोलते ही ये कार्बन, मतलब कॉन्जुगेशन है। तीसरी कंडीशन बता दो, थर्ड कंडीशन, क्या प्लेनर है? कैसे चेक करेंगे? ये जो कार्बोकेटाइन यहां बनाया है पॉजिटिव चार्ज, यहां पर एक एच होगा तो इस कार्बन के कितने बॉन्ड आ गए? तीन सिग्मा आ गए, तो sp2 हो जाएगा। और इस कार्बन पर एक एच होगा तो इसके भी तीन सिग्मा आ गए तो ये भी sp2 हो जाएगा, ठीक है। यहां भी तीन सिग्मा है, यहां भी तीन सिग्मा है।
इस जैसा ये है तो इसका sp2 तो इसका भी sp2, मतलब तीनों का हाइब्रिडाइजेशन sp2। चौथी कंडीशन चेक करेंगे, क्या कार्बोकेटाइन में कोई इलेक्ट्रॉन होते हैं? नहीं होते। कार्बोकेटाइन इस प्लस के पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होते, ठीक है, तो पॉजिटिव चार्ज के कोई इलेक्ट्रॉन काउंट नहीं होंगे, लेकिन पाई बॉन्ड है ना, तो दो पाई इलेक्ट्रॉन काउंट होंगे, और दो पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हो गया आपका एरोमेटिक। क्या हो गया? एरोमेटिक। तो ये वाला कंपाउंड भी क्या है? एरोमेटिक है। इस तरीके से चेक करना है, बहुत आसान है चेक करना, अपने तरीके से सीख लो, सब हो जाएगा, चिंता नहीं करो, है ना। इधर आ जाओ जरा, ध्यान से देखना जरा। पहली कंडीशन बोलना, पहली कंडीशन फर्स्ट, पहली कंडीशन साइक्लिक है, वेरी नाइस। दूसरी कंडीशन कॉन्जुगेशन है, दूसरी कंडीशन बताओ, नेगेटिव सिंगल डबल, नेगेटिव बोला ये, सिंगल बोला ये, डबल बोला ये, मतलब तीनों आइटम कॉन्जुगेशन में आ रहे हैं। तीसरी कंडीशन प्लेनर है क्या? देखो जरा यहां पर क्या होगा, H, तो इसका तीन सिग्मा मतलब sp2, ठीक है, एक दो तीन सिग्मा मतलब sp2, क्लियर है। अब मुझे एक बात बताओ, नेगेटिव है, यहां पर एक H होगा, ठीक है। अगर मैं इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन पहली नजर में देखूं, पहली नजर में, तो मुझे ऐसा लगेगा कार्बेनाइन है तो इसके पास दो इलेक्ट्रॉन तो होंगे, कार्बोकेटाइन के पास बेटा इलेक्ट्रॉन नहीं होते, कार्बेनाइन के पास दो इलेक्ट्रॉन यानी कि एक लोन पेयर होता है। तो आप पहली नजर में देखोगे तीन सिग्मा और एक लोन पेयर, मतलब सम चार आ गया बेटा, आंसर sp3 लिखोगे, लेकिन ये गलत है, बिल्कुल सरासर गलत है। क्यों? इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 नहीं होता है। पूछो क्यों? अरे पूछो तो ऐसा क्यों? देखो अब मैं बताता हूं। जब कभी भी, ध्यान से सुनना, जब कभी भी आपके सामने ऐसा लिखा है, शुरू से समझा रहा हूं बिल्कुल बेसिक से, ऐसा लिखा है तो इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन तो होते नहीं है, सिर्फ तीन सिग्मा होते हैं, तो sp2। अगर ऐसा लिखा है, कैसा, डीलोकलाइज लिखा है, तो भी sp2। डीलोकलाइज का मतलब क्या होता है? रेजोनेंस करना। तो पॉजिटिव सिंगल डबल रेजोनेंस कर रहा है तब भी ये कार्बोकेटाइन sp2 है। ये क्या है? लोकलाइज, तब भी sp2 है। ये लोकलाइज कार्बोकेटाइन है, ये डीलोकलाइज कार्बोकेटाइन है। अगर मैं कार्बेनाइन पे चलूं, ये लोकलाइज कार्बेनाइन है, तीन सिग्मा प्लस एक लोन पेयर, सम आ गया चार, आंसर आ गया sp3। लेकिन अगर मैं ऐसा लिखता हूं CH2 नेगेटिव, दो इलेक्ट्रॉन है इसके पास, CH डबल बॉन्ड CH2, ठीक। अब ध्यान से देखना, lone pair is converted to bond pair, सुनना ध्यान से, रेजोनेंस है ना इसमें, कॉन्जुगेशन है। Lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair, मतलब ये लोन पेयर बेटा पाई बनाने चला गया, और अगर ये पाई बनाने चला गया मतलब इस कार्बन के सिर्फ तीन सिग्मा बचे, मतलब sp2 होगा।
समझे? तो ध्यान से सुनना, लोकलाइज कार्बोकेटाइन, बहुत ध्यान से सुनना, लोकलाइज कार्बोकेटाइन sp2, डीलोकलाइज कार्बोकेटाइन यानी कि रेजोनेंस में तो भी sp2, लोकलाइज कार्बेनाइन तो sp3, डीलोकलाइज कार्बेनाइन तो sp2, है ना, ध्यान रखना ये। तो आप ध्यान से देखो, क्या ये कार्बेनाइन रेजोनेंस कर रहा है? जब कभी भी कार्बेनाइन रेजोनेंस करेगा तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा? sp2 हो जाएगा। क्यों? ये लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो जाएंगे, रिंग के अंदर इन्वॉल्व हो जाएंगे, ठीक। तो पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन भी फुलफिल है। क्यों है? क्योंकि ये तो sp2 पहले से ही थे और ये भी sp2 हो गया। अब सुनना चौथी कंडीशन, कंडीशन नंबर चार की अगर मैं बात करूं, चार की, ध्यान से देखना। अब ध्यान सुनना, जो कार्बेनाइन होता है ना, कार्बेनाइन, उसके दो इलेक्ट्रॉन रिंग में इन्वॉल्व हो गए तभी तो हाइब्रिडाइजेशन sp2 आया। मतलब दो इलेक्ट्रॉन उसके रिंग में घूम गए, रिंग में चले गए, इसका मतलब दो इलेक्ट्रॉन इसके, टू पाई इलेक्ट्रॉन किसके? कार्बेनाइन के, और टू पाई इलेक्ट्रॉन किसके? इस पाई बॉन्ड के। क्यों? ये पाई बॉन्ड के भी तो दो पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, तो सम क्या आ गया? चार पाई इलेक्ट्रॉन, और चार पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होता है बेटा? एंटी एरोमेटिक। तो इसका आंसर क्या आ गया? एंटी एरोमेटिक। बात समझ में आई पूरी क्लियर? तो ध्यान रखना, डीलोकलाइज कार्बेनाइन sp2 हो जाता है, ठीक है, क्योंकि वो पाई बनाने चला जाता है। पाई हम काउंट नहीं करते हाइब्रिडाइजेशन में, सिग्मा काउंट करते हैं। समझे कहानी? अगला देखो, अगर बेटा मैं इसकी बात करूं, किसकी? इस वाले की, ध्यान से देखना, दो दो पॉजिटिव चार्ज है, कोई बात नहीं, चेक करना हमें, चेक कर लेंगे। देखो सबसे पहला साइक्लिक है, यस दिख रहा है ना, रिंग है यार, <laughs> साइकिल है, बहुत बढ़िया साइकिल चल रही है, धमाधम साइकिल चल रही है। दूसरे नंबर पे देखना जरा, क्या इसमें कॉन्जुगेशन है? देखो मैंने बोला प्लस सिंगल डबल, तो ये तीन काउंट हो गए। यहां से भी तो बोल सकते हो प्लस सिंगल डबल, तो ये तीन काउंट हो गए। ये तो पहले भी काउंट हो रहे थे, अब भी हो रहे हैं, और ये दोनों इंडिविजुअल कॉन्जुगेशन में काउंट हो गए। ध्यान रखना, ओवरऑल कॉन्जुगेशन ना भी हो, इंडिविजुअल अलग-अलग कॉन्जुगेशन हो, मतलब सारे एटम कॉन्जुगेशन में आने चाहिए। क्या बोला मैंने? सारे एटम कॉन्जुगेशन में आना चाहिए, जरूरी नहीं कि पूरा कॉन्जुगेशन चले, अलग-अलग चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो सेकंड नंबर फुलफिल है। थर्ड देखो जरा, कार्बोकेटाइन sp2 होता है, चाहे लोकलाइज हो चाहे डीलोकलाइज हो, ठीक है। तो ये क्या है? sp2 है कार्बोकेटाइन, कार्बोकेटाइन sp2 है, और ये sp2 है ना, ये भी sp2 होगा सिमिलर इसी जैसा, ये डबल बॉन्ड भी sp2 है, तो ये वाला भी होगा, मतलब थर्ड कंडीशन फुलफिल है। चौथी पे आ जाओ, कार्बोकेटाइन में बेटा कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होते, किसमें होंगे? सिर्फ पाई बॉन्ड में। कितने? दो पाई इलेक्ट्रॉन, और दो पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब बेटा एरोमेटिक। ऐसे चेक करना है। अब आराम से देख लो सारे के सारे अच्छे से, सारे के सारे एकदम अच्छे से देख लो, मजा आ जाएगा। देख लो एक बार अच्छे से क्या क्या लिखा है।
बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं, आपसे भी करवाऊंगा मैं, देखना सीख के जाना भाई, जाना नहीं है ना। चलो बिना सीख के नहीं जाना, यहां आए हो तो। आगे बढ़ रहा हूं, चलो भाई ये वाला ट्राई करो, कर सकते हो, ये वाला कर सकते हो, ये वाला कर सकते हो। हेट्रोसाइक्लिक एक बता दूंगा तो बाकी फिर कर लेना। हेट्रोसाइक्लिक मतलब रिंग में कार्बन के अलावा कोई और एटम आ गया तो ये हेट्रोसाइक्लिक के हो गए। ये वाले कर लो पहले फटाफट, पॉज करो, ट्राई करो। चलो मैं आगे बढ़ रहा हूं, चेक करना आंसर अपना है ना। सबसे पहले नंबर वन कंडीशन साइक्लिक है, वेरी गुड। सेकंड कंडीशन क्या है बेटा? कॉन्जुगेशन है, हाँ है। कैसे है सर? नेगेटिव सिंगल डबल यहां से यहां तक चले और नेगेटिव सिंगल डबल यहां से यहां तक चले, मतलब सब काउंट हो गया। तीसरी कंडीशन, क्या ये कार्बेनायन कॉन्जुगेशन में जा रहा है? जा रहा है। क्यों? इसके पास जो लोन पेयर होगा, लोन पेयर सिंगल डबल यानी नेगेटिव सिंगल डबल जो पढ़ते हो, मतलब कॉन्जुगेशन है। और कॉन्जुगेशन में जब होता है तो ये sp2 हो जाता है, ध्यान रखना, ये sp2 हो जाता है और ये तो बचपन से sp2 है, मतलब तीसरी कंडीशन फुलफिल है। चौथी कंडीशन देखना जरा, जितने नेगेटिव चार्ज होते हैं कार्बेनाइन, ऐसा सोचो जितने कार्बेनाइन है उसके दो दो इलेक्ट्रॉन तो काउंट होंगे, क्यों? वो रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो रहे हैं, रिंग में जा रहे हैं। तो रिंग में इन्वॉल्व कितने हैं? इसके दो, इसके दो, इसके दो, कितने हो गए? छह पाई इलेक्ट्रॉन, मतलब एरोमेटिक। क्या है? एरोमेटिक है। समझे बात को? ये कहानी है। अगला करो, इसका करो, ये वाला कर लो, कर लो, एकदम मस्त आंसर आएगा, टेंशन नहीं लेने का कुछ भी। शुरू कर रहा हूं मैं ना, आप पॉज करके आना। चलो इस वाले के बारे में बात करूं, पहला साइकिल घूम रही है सर, बिल्कुल झमाझम साइकिल चल रही है। दूसरे नंबर पर है ना, सेकंड नंबर पे कॉन्जुगेशन है क्या? देखो प्लस सिंगल सिंगल, कॉन्जुगेशन नहीं है। अगर कोई भी कंडीशन फेल हो गई तो सीधा मुंह पे बोलो नॉन एरोमेटिक। क्या नॉन एरोमेटिक? बाकी क्यों चेक करना? अब कई लोग पता क्या पागलपने करते हैं, सर टू पाई इलेक्ट्रॉन है, सर टू पाई इलेक्ट्रॉन, इसको तो एरोमेटिक होना चाहिए ना। Condition one, condition two, condition three जब पास होंगी बेटा तभी तुम कंडीशन फोर के बारे में सोचोगे, है ना बेटा। सेकंड कंडीशन ही फुलफिल नहीं है, ये कार्बोकैटायन कॉन्जुगेशन में है ही नहीं, ओवरऑल कॉन्जुगेशन नहीं है। या आप प्लेनरिटी से भी सोचते तो भी कि ये sp3 है, ये sp3 है, है ना, समझ गए? तो ये वाला नॉन एरोमेटिक। अगला हेट्रोसाइक्लिक एक समझ लो क्या है इसमें कहानी। पहली कंडीशन बताओ, नंबर वन, साइक्लिक है, बढ़िया साइकिल झमाझम घूम रही है, कॉन्जुगेशन है, यस। कैसे? नाइट्रोजन के पास बेटा लोन पेयर होता है, तो lone pair single double single double, यहां से यहां तक पूरा आ रहा है कॉन्जुगेशन। पूरा नहीं पढ़ना, आधा भी पढ़ सकते हो। Lone pair single double, lone pair single double, मतलब सारे एटम कॉन्जुगेशन में काउंट हो रहे हैं। तीसरा प्लेनरिटी चेक करेंगे, ध्यान से देखना प्लेनरिटी, ये जो डबल बॉन्ड है इनका हाइब्रिडाइजेशन तो sp2 बचपन से ही है। क्या इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन भी sp2 है? यस। कैसे? ये तो बेटा वैसे ही हो गया ना जैसे कार्बेनाइन हुआ करता था, डीलोकलाइज कार्बेनाइन sp2 होता है, ये भी तो वैसे ही होगा। मान लो मेरे पास ऐसा लिखा है, देखना CH3NH2 लिखा है, ठीक है, तो इसका लोकलाइज लोन पेयर है और मेरे पास ऐसा लिखा है एक C H two double bond C H single bond N H two, तो यहां पर लोन पेयर, तो लोन पेयर सिंगल डबल, ये डीलोकलाइज है तो ये sp2 होगा, ये लोकलाइज है तो sp3 होगा ऐसा, ठीक है, क्योंकि उसका जो लोन पेयर है वो पाई बनाने चला गया तो नाइट्रोजन पे तीन सिग्मा बचेंगे, दो एच वाले और एक कार्बन के साथ ज्वाइन है जो, है ना, मतलब ये लोन पेयर रेजोनेंस में जाएगा। इसका मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, क्यों, ये लोन पेयर तो पाई बनाने चला गया, sp2, बाकी सारे डबल बॉन्ड का sp2 है। तीसरी कंडीशन फुलफिल। चौथी, कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, ध्यान से देखना, दो पाई इलेक्ट्रॉन इसके, दो इसके, दो इसके, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, मतलब एरोमेटिक। क्या है, एरोमेटिक है। समझे बात को, बहुत आसान है भाई, बहुत आसान, सीख जाओगे एरोमेटिसिटी, बिल्कुल घर तक आएगी आपके। चलें आगे बढ़े, चलो भाई इसका बताना। पहली कंडीशन साइक्लिक है, यस है, बहुत तेज साइकिल चल रही है, अरे साइकिल नहीं दिख रही। दूसरी कंडीशन कॉन्जुगेशन है, यस है। कैसे, ऑक्सीजन के पास बेटा दो दो लोन पेयर हैं, लेकिन ध्यान से सुनना, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर तो दो दो हैं, लेकिन एक बार में एक ही जाता है। ध्यान से, एक बार में एक ही लोन पेयर इन्वॉल्व होगा, ये इसके पास ही रहेगा, मतलब इस ऑक्सीजन के पास दो सिग्मा और एक लोन पेयर, सम क्या आ गया, तीन आ गया, हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया, sp2 हो गया। और ये डबल वाले तो बचपन से ही sp2 दिख रहे हैं, ठीक। तो तीसरी कंडीशन भी आपकी फुलफिल है। चौथी कंडीशन बताओ, कितने पाई इलेक्ट्रॉन रिंग में घूम रहे हैं। ऐसा नहीं कि कंपाउंड पे कितने पाई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, पागल हो गया, ऐसा नहीं करना। कंपाउंड में कितने पाई इलेक्ट्रॉन है उससे नहीं करना, रिंग में कितने घूम रहे हैं। ये तो इसके पास ही है, ये घूम रहा है, तो दो ये इलेक्ट्रॉन, दो यहां और दो यहां, ठीक है, मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, मींस क्या आएगा, एरोमेटिक आएगा। ध्यान रखना इस बात का भाई। ऑक्सीजन के पास लोन पेयर तो दो हैं, जाता एक ही है, होते दो हैं, जाता एक ही है, ध्यान रखना, रेजोनेंस में एक बार में एक ही जाता है। अगला देखो ये वाला, इसमें नंबर वन साइक्लिक है, यस, साइकिल घूम रही, बहुत बेहतरीन। दूसरा क्या इसमें कॉन्जुगेशन है, देखो double single double single double conjugation दिख गया। अच्छा यहां पर ध्यान सुनना, यहां पर नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, क्या ये lone pair single double conjugation नहीं बोल सकते? ये ऐसा नहीं हो सकता लोन पेयर सिंगल डबल वाला, ये कॉन्जुगेशन नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बेटा ध्यान से सुनना, अगर तुम ऐसा कर देते, मान लो तुमने यहां पर जो लोन पेयर था उसको भेज देते यहां, तो इधर भी डबल आ जाता, ठीक, इधर डबल आ जाता, तो इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाता, एसपी हो जाता। एसपी पे बॉन्ड एंगल होता है बेटा 180, तो रिंग टूट जाएगी, इसलिए ऐसा नहीं होता है ना।
तो ये नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में नहीं जाता है, ये इसी के पास रहता है। और बेटा इसी के पास रहता है तो दो सिग्मा प्लस एक लोन पेयर ये वाला इसी के पास रहेगा, तो ये हाइब्रिडाइजेशन में काउंट होगा, sp2 आ जाएगा इसका, ठीक। अब देखना जरा, ये sp2 और ये डबल बॉन्ड वाले तो बचपन से ही sp2 है, ठीक है। ये sp2 हो गया, डबल बॉन्ड वाला बचपन से ही sp2 है। ध्यान से देखना, पहली कंडीशन फुलफिल, दूसरी फुलफिल, तीसरी बताएंगे, तीसरी बताएंगे। sp2 है सारे, बिल्कुल है, क्यों? कार्बन सारे sp2 हैं और नाइट्रोजन भी sp2 हो गया, ठीक। चौथी कंडीशन, कितने पाई बॉन्ड हैं? तीन पाई बॉन्ड के छह पाई इलेक्ट्रॉन। बेटा हमने इसको क्यों काउंट नहीं किया, नाइट्रोजन का लोन पेयर क्यों काउंट नहीं किया? क्योंकि वो जा ही नहीं रहा था रिंग में, वो तो उसी के पास था, लोकलाइज था, है ना। तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एरोमेटिक। समझ गए बात को? ऐसा है ये, एकदम क्लियर है बातें, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आराम से पॉज करो, नोट करो, आगे बढ़ रहा हूं मैं ना। अगला देखो, कुछ अलग टाइप के कंपाउंड होते हैं जिनको एनुलिन्स बोलते हैं, इनके बारे में समझ लो जरा, है ना। एनुलिन्स बोलते हैं कैसे? अगर मेरे पास ऐसा लिखा है, ध्यान से देखना, मेरे पास ऐसा लिखा है ब्रैकेट के अंदर एक्स एनुलिन, तो इसका मतलब क्या होता है? एक्स होता है number of carbon in ring, मतलब इसका मतलब यह है कि कार्बन कार्बन ही होंगे रिंग में। तो एनुलिन्स क्या होती है? Cyclic conjugated, cyclic conjugated compound without charge, without charge. क्या लिखा मैंने? Cyclic conjugated compound without charge होता है बेटा। हाँ, बहुत ही बढ़िया काम किया आपने। देखो अब ये क्या क्या हो सकता है। मान लो मैंने आपके सामने लिखा फोर एनुलिन, ध्यान से देखना, फोर एनुलिन। फोर एनुलिन का मतलब क्या है? चार की रिंग होगी और साइक्लिक कॉन्जुगेटेड सिस्टम होगा बिना चार्ज के। बिना चार्ज के कॉन्जुगेशन मतलब डबल बॉन्ड लगाओगे, है ना, पाई बॉन्ड लगाओगे, तो इसको बोलते हैं बेटा फोर एनुलिन, ठीक है, इसका नाम है फोर एनुलिन। अब चेक करो जरा, पहली कंडीशन साइक्लिक है, बहुत झमाझम साइकिल है। दूसरी कंडीशन कॉन्जुगेशन बोला ही आपने डबल सिंगल डबल। तीसरी कंडीशन प्लेनर, डबल बॉन्ड का हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है, सभी ऐसे ही है, ठीक। मतलब एनुलिन की अगर मैं बात करूं तो ये इस वाली एनुलिन की बात करूं तो तीनों कंडीशन फुलफिल है। चौथी बताओ कितने पाई बॉन्ड हैं? दो पाई बॉन्ड। कितने पाई इलेक्ट्रॉन? चार पाई इलेक्ट्रॉन, मतलब आंसर एंटी एरोमेटिक। चार पाई इलेक्ट्रॉन है ना, तो क्या हो जाएगा बेटा? Anti aromatic. क्या बात है। अगला देखो, अगला देखो, अगला देखो, छह सिक्स एनुलिन, सिक्स एनुलिन, ये पता क्या है? <laughs> बताओ जरा क्या है, पता है सिक्स एनुलिन क्या है? बेंजीन। अरे क्या बात कर रहे हो, वाह। सिक्स एनुलिन बेटा बेंजीन होती है, और इसके बारे में हम लिख चुके हैं अभी क्या होती है ये एरोमेटिक। सबसे पहला एग्जांपल करवाया मैंने, ठीक है। इसी तरीके से होती है एट एनुलिन। चलो मैं अगली स्लाइड ऐड कर देता हूं इसमें एक। इसी तरीके से बेटा होती है आपकी, इसको हटा देता हूं, एट एनुलिन, चार और छह हो गई, चार और छह आपकी हो गई, ठीक है। अब मैं लिख रहा हूं बेटा क्या यहां पर देखना, अगला लिख रहा हूं मैं एट एनुलिन, एट एनुलिन, ध्यान से देखना, एट एनुलिन क्या होती है ये? Cyclic conjugated ring without charge, मतलब आठ कार्बन होंगे। देखना, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, डबल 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 ऐसा, ठीक है। अब देखना जरा क्या है, नंबर वन, क्या ये साइक्लिक है? यस, ठीक है। अच्छा इसके बारे में सीधी कहानी लिख लेते हैं क्या बेटा, ये जो रिंग होती है ना, ये होती नॉन प्लेनर, सीधा सा नॉन प्लेनर मतलब नॉन एरोमेटिक, सीधा बोल दो, है ना। तो ये क्या होता है, आठ एनुलिन होती है बेटा, नॉन प्लेनर। क्या होती है? नॉन प्लेनर, मतलब सीधे सीधे क्या बोलोगे, नॉन एरोमेटिक, ठीक है। तो नॉन एरोमेटिक किस वजह से? ड्यू टू नॉन प्लेनरिटी। किस वजह से? ये जो नॉन प्लेनर क्यों है, इसका बेटा टब लाइक स्ट्रक्चर होता है, ध्यान से देखना, due to tub like structure, ऐसा होता है बेटा, ये टब लाइक स्ट्रक्चर होता है, ऐसा है ये देखो, double single double single double single double. इसमें पता क्या है, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, ये मान लो ऐसा है नीचे प्लेन में, ठीक है, और बाकी दोनों ऐसे उठे हुए हैं, ठीक है। ये क्या है, प्लेन में है ऐसे, और बाकी दोनों ऐसे उठे हैं, मतलब टब लाइक स्ट्रक्चर है, देखा ही होगा आप लोगों ने टब, है ना। तो non aromatic due to tub like structure, tub like structure. तो टब लाइक स्ट्रक्चर की वजह से क्या होता है, नॉन एरोमेटिक होता है, ध्यान रखना। कौन सा, एट एनुलिन। अगला है बेटा टेन एनुलिन, टेन एनुलिन, ये कैसा होता है देखना ऐसा, इस तरीके से double single double single double single double single double, नहीं इधर गलत लगा दिया, double single double single double single double single double, ऐसा। तो बेटा ये क्या है? टेन एनुलिन है। ध्यान से देखना जरा, यहां पर, यहां पर जो हाइड्रोजन होता है, पहले मैं आपको ये समझाता हूं, यहां पर जो हाइड्रोजन होते हैं ये और ये, इन हाइड्रोजन का जो बॉन्ड है उसमें रिपल्सन होता है, तो रिपल्सन की वजह से ये ऐसे ना दिख कर ये आपको ऐसे दिखते हैं। रिपल्सन की वजह से ये डार्क में चला जाता है अबव द प्लेन, और ये डैश में चला जाएगा बिलो द प्लेन, मतलब एक दूसरे के अपोजिट चले जाएंगे, एक दूसरे के अपोजिट, ये डार्क में तो ये डैश में, below the plane above the plane, ऐसा। तो मैं क्या लिखूंगा इसके बारे में, क्या है? Non aromatic, non aromatic due to, due to non planarity, non planarity, ठीक है, non aromatic due to non planarity. तो ध्यान रखना, चार एनुलिन एंटी एरोमेटिक, छह एनुलिन एरोमेटिक, आठ एनुलिन नॉन एरोमेटिक, दस एनुलिन नॉन एरोमेटिक। लेकिन इसके बाद आप आगे बढ़ते जाओगे तो ब्रैकेट में जो डिजिट लिखा है उतने ही पाई इलेक्ट्रॉन लेकर आंसर कर देना, आंसर आ जाएगा। ठीक, जैसे अगर मैं आपसे सपोज ऐसे ही पूछता हूं कि बारह एनुलिन क्या हो सकती, बारह, ट्वेल्व एनुलिन, क्योंकि रिंग का साइज बढ़ जाता है तो फिर प्लेनरिटी नॉन प्लेनरिटी जैसी चीज नहीं आती, बड़ी रिंग हो जाती है ना। तो बारह एनुलिन क्या हो जाएगा, बारह मतलब बारह पाई इलेक्ट्रॉन मान लो, एंटी एरोमेटिक। फोर्टीन एनुलिन क्या हो जाएगा, फोर्टीन पाई इलेक्ट्रॉन मान लो, क्या हो जाएगा, एनुलिन एरोमेटिक। ठीक है, इस तरीके से आपको आंसर करना है, समझ गए। तो ये नॉन एरोमेटिक था, ये भी क्या है, नॉन एरोमेटिक है। ठीक, ये एरोमेटिक है, ये non aromatic, sorry anti aromatic है। ऐसा जैसा जिसका ब्रैकेट में डिजिट उसी के अकॉर्डिंग आंसर करना है। चार का मतलब चार पाई इलेक्ट्रॉन, छह का मतलब छह पाई इलेक्ट्रॉन, आठ और दस अलग से ध्यान रखना है ना। तो इस पर स्टार लगा लो बहुत सारे, जितने सितारे लगाओ उतने कम है, जितने सितारे लगाओ उतने कम है, इसलिए इन्फिनिटी लिख देता हूं, है ना, एम आई स्टार की पावर इन्फिनिटी, ऐसा। ठीक है, ये कहानी है। आगे बढ़े, एनुलिन के बारे में समझ गए। चलो भाई, चलो कुछ और सवाल करो। देखो सवाल अच्छे से कर लो, क्वेश्चन अच्छे से सीख गए ना आप एरोमेटिसिटी के, मतलब एप्लीकेशन तो इसका बहुत आसान है, बहुत ही आसान, अभी करेंगे अपन, है ना। चलो भाई, कमेंट ऑन एरोमेटिसिटी, चलो भाई शुरू करें। पहला, क्या साइक्लिक है? झमाझम साइकिल चल रही है। सेकंड, क्या कॉन्जुगेशन है? देखो अच्छा, यहां जो कॉन्जुगेशन होगा वो कैसे होगा देखना। बोरॉन के पास बेटा वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है, सॉरी वैकेंट डी नहीं, क्या बोल रहा हूं मैं, बोरॉन के पास वैकेंट डी नहीं, वैकेंट ऑर्बिटल होता है। वैकेंट डी कहां से निकला जा रहा है मुंह से, अभी क्या है ना, इसके पहले ट्वेल्थ का रिकॉर्ड किया था तो उसमें वैकेंट डी बोल दिया, मतलब वैकेंट डी बहुत बार आया था। चलो, फिर से शुरू करते हैं। वन साइक्लिक है, सेकंड क्या है आपका, कॉन्जुगेशन है क्या, तो इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, ठीक। क्या है इसके पास, वैकेंट ऑर्बिटल होता है बोरॉन के पास, क्योंकि छह इलेक्ट्रॉन है, तीन बॉन्ड बना रखे हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन की कमी सीधा सा है ना, दो इलेक्ट्रॉन की कमी मतलब ऑर्बिटल खाली होता है। कॉन्जुगेशन है, यस, कैसे, vacant orbital single double single double, यहां से चलो ये पूरा कॉन्जुगेशन आ रहा है, या आप इंडिविजुअली पढ़ सकते हो ऐसे, vacant orbital single double vacant orbital single double, आपकी इच्छा है, मतलब हर एक एटम काउंट हो रहा है ना, बस। तीसरा क्या, क्या प्लेनर है, चेक करेंगे। डबल बॉन्ड का हाइब्रिडाइजेशन तो sp2 है, ये हम जानते ही हैं। इसका क्या है, एक सिग्मा दो सिग्मा तीन सिग्मा, वैकेंट ऑर्बिटल को काउंट नहीं करते, तो तीन सिग्मा आ गया मतलब sp2 आ गया ऐसा, तो सारे एटम प्लेनर हैं, ये भी सही है। चौथी कंडीशन, क्या इसमें कोई इलेक्ट्रॉन है वैकेंट ऑर्बिटल में? अरे बेटा वैकेंट ऑर्बिटल क्यों बोल रहा, इलेक्ट्रॉन नहीं है तभी तो बोल रहा वैकेंट ऑर्बिटल है ना। तो दो पाई बॉन्ड है मतलब चार पाई इलेक्ट्रॉन, और चार पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब बेटा एंटी एरोमेटिक, समझे? चार पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या है, एंटी एरोमेटिक। चार का मल्टीपल, सुनना ध्यान से, चार का मल्टीपल क्या होगा, एंटी एरोमेटिक होगा। अगर चार का मल्टीपल नहीं है तो एरोमेटिक होगा। कब? जब पहली दूसरी तीसरी कंडीशन सेटिस्फाइड है। क्या बोला मैंने, फिर से मेरे साथ बोल दो, कंडीशन नंबर वन टू थ्री, अगर तीनों पास हैं तो चौथी कंडीशन क्या, चार का मल्टीपल तो एंटी एरोमेटिक, अदरवाइज एरोमेटिक, ठीक है। इस तरीके से सोचना है। आगे बढ़े, अगला बता दो जरा, आप तो आप फटाफट कर लोगे। पहला साइक्लिक है, दूसरा कॉन्जुगेटेड है, क्यों? यहां क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल, देखो vacant orbital single double single double single double, पूरा झमाझम कॉन्जुगेशन चल गया। तीसरा ये डबल बॉन्ड क्या है, sp2 है, सारे डबल बॉन्ड, और बोरॉन भी sp2 है, ठीक है, तो तीसरी फुलफिल है। चौथी कंडीशन बता दो, एक पाई दो पाई तीन पाई मतलब six pi electron, six pi electron मतलब एरोमेटिक। इस तरीके से सोचना है, वैकेंट ऑर्बिटल के पास इलेक्ट्रॉन थोड़ी होते हैं, कितना आसान है। अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा है ना, देखो नाइट्रोजन के पास एक लोन, ए, आराम से आराम से, नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर, ऑक्सीजन के पास दो दो लोन पेयर है, है ना, लेकिन ऑक्सीजन का लोन पेयर एक बार में एक ही जाता है। नाइट्रोजन का ये लोन पेयर जाता है क्या, ध्यान रखना, ए ध्यान से इधर इधर इधर, नाइट्रोजन के पास डबल बॉन्ड है, अगर नाइट्रोजन डबल बॉन्डेड है और लोन पेयर है तो रेजोनेंस नहीं करेगा, ध्यान रखना। नाइट्रोजन क्या है, डबल बॉन्डेड है देखो, और लोन पेयर तो रेजोनेंस नहीं करता, लेकिन इस ऑक्सीजन का एक लोन पेयर यहां जाएगा, ठीक। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। साइक्लिक है, दूसरा कॉन्जुगेटेड है, लो, lone pair single double single double पूरा जा रहा है, इसका ये वाला नहीं जा रहा, इसका ये वाला नहीं जा रहा है, ठीक है, ध्यान रखना। बाकी इसका एक जा रहा है तो lone pair single double single double conjugation है। तीसरा डबल बॉन्ड का हाइब्रिडाइजेशन तो sp2 होता ही है। इधर देखो इस ऑक्सीजन के लिए दो सिग्मा आसपास, और एक लोन पेयर, एक तो इसका रेजोनेंस में चला गया, तीन मतलब sp2। इस नाइट्रोजन के लिए एक सिग्मा दो सिग्मा, ये कहीं जाता नहीं है तो लोन पेयर, तो दो सिग्मा एक लोन पेयर काउंट हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, आ, तीन आ जाएगा सम, तीन मतलब sp2। इसका मतलब हर एक एटम का हाइब्रिडाइजेशन sp2 है। चौथी कंडीशन बताओ, चौथी कंडीशन देखना, दो पाई बॉन्ड के चार पाई इलेक्ट्रॉन और इसके दो कितने हो गए बेटा, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, मतलब एरोमेटिक हो गया। सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हो गया बेटा, एरोमेटिक हो गया। देखो अरे भाई इस ऑक्सीजन के भी तो एक इलेक्ट्रॉन, एक लोन पेयर जाएगा, मतलब दो इलेक्ट्रॉन जाएँगे। इसका नहीं जाता है और इसका नहीं जाता है, इसका तो जाता है ना एक, भाई ऑक्सीजन के पास दो है, एक तो जा रहा है ना, एक अगर रिंग में घूम रहा है तो वो पाई इलेक्ट्रॉन में काउंट हो जाएगा। अगला करो जरा, मैंने क्या बोला था, डबल बॉन्ड वाले नाइट्रोजन का लोन पेयर कहीं मत भेजना, इस वाले का भेज देना, सिंगल बॉन्डेड वाले का, ठीक। तो क्या करना, पहली कंडीशन साइक्लिक बिल्कुल दिख रही है, दूसरी कॉन्जुगेटेड देखना, लोन पेयर ये जाएगा रेजोनेंस में, lone pair single double single double, बहुत बढ़िया। तीसरी प्लेनरिटी, इसका डबल बॉन्ड कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2, इसका तीन सिग्मा, लोन पेयर काउंट मत करना हाइब्रिडाइजेशन में, क्यों, लोन पेयर तो उसमें जा रहा है रेजोनेंस में, तीन सिग्मा मतलब sp2, यहां पर इस डबल बॉन्ड का sp2 है, इसका दो सिग्मा एक लोन पेयर मतलब sp2, इसका भी sp2 है, मींस ये कंडीशन भी फुलफिल है। चौथी कंडीशन देखना, ध्यान से सुनना, एक पाई बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड और लोन पेयर, मतलब दो पाई इलेक्ट्रॉन, दो पाई इलेक्ट्रॉन, चार और दो छह, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स मतलब एरोमेटिक होएगा। सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एरोमेटिक होएगा, छह पाई इलेक्ट्रॉन है ना, समझे बात को, बहुत बढ़िया, पॉज करके नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल फटाफट से कर लो, अब तो कर लोगे सारे, कितने सारे क्वेश्चन करवा दिए भाई। पहला साइक्लिक, दूसरा कॉन्जुगेटेड, तीसरा प्लेनर, सब है ये। चौथी कंडीशन बता दो, अब चेक कर लोगे ना ये तीनों। साइक्लिक रिंग में झमाझम रिंग दिख रही ना, रिंग दिख रही है मतलब साइक्लिक है। कॉन्जुगेशन है क्या, negative single double single double, negative single double single double single double, पूरा एटम काउंट हो गया। हाइब्रिडाइजेशन की बात करें, जितने भी ये डबल बॉन्ड वाले दिख रहे हैं कार्बन सब sp2, और ये जो लोन पेयर इसके पास होगा वो भी तो रेजोनेंस में जाएगा, लेकिन इसके पास एक एच होगा तो हाइब्रिडाइजेशन sp2 बना देगा, समझ गए। और ये मैंने आपको बताया था कि अगर डीलोकलाइज कार्बेनाइन हो, अगर डीलोकलाइज कार्बेनाइन हो तो बेटा क्या होता है, sp2 होता है ना। तो डीलोकलाइज कार्बेनाइन बेटा sp2 होता है आपका, ठीक है। तीनों कंडीशन फुलफिल। चौथी बताना, दो इसके, दो इसके, दो इसके, छह पाई इलेक्ट्रॉन और दो इसके आठ पाई इलेक्ट्रॉन, मतलब एंटी एरोमेटिक ऐसा दिखता है। कई अच्छी किताबों में भी इसका आंसर गलत दिया है, ध्यान रखना।
एंटी एरोमेटिक हम मानते हैं अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। अगला सवाल, अगला सवाल बोलो। पहला साइक्लिक है, यस। दूसरा कॉन्जुगेटेड है, यस। तीसरा प्लेनर है, यस। चौथा चेक कर लेंगे। देखो पहला क्यों है, क्योंकि रिंग दिख रही है। दूसरा क्यों है, negative single double, negative single double, ये यहां से, ये यहां से कॉन्जुगेशन में आ रहा है यहां तक पूरा। और यहां लोन पेयर तो दो होते हैं लेकिन एक बार में एक ही जाता है, तो ये लोन पेयर सिंगल डबल यहां से यहां तक गया और लोन पेयर सिंगल डबल यहां से यहां तक गया। मतलब हर एक एटम कॉन्जुगेशन में काउंट हो रहा है, भले ही इंडिविजुअल कॉन्जुगेशन हो, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ठीक, तो यहां मैं लोन पेयर तो लिख लूं एटलीस्ट, और एक लोन पेयर इसका कॉन्जुगेशन में जा रहा है, ठीक ठीक है। अब देखना जरा कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, दो इसके, दो इसके, दो इसके और दो बेटा इसके भी तो आएंगे। अरे बेटा इसका भी तो लोन पेयर कॉन्जुगेशन में भेजोगे ना। अरे डीलोकलाइज कार्बेनायन है यार, कैसी बातें कर रहे हो। मतलब आठ पाई इलेक्ट्रॉन आएंगे, मींस एंटी एरोमेटिक। देखो ऐसा दिखेगा आपको, देखो दो इसके, दो इसके, दो इसके और दो इसके, इसका ये नहीं जाएगा। ऑक्सीजन में दो लोन पेयर होते हैं, जाता एक ही है, होते दो हैं, जाता एक ही है, है ना। अगला देखो, इसका देखना, डबल बॉन्डेड नाइट्रोजन का लोन पेयर कहीं नहीं जाता है, तो ये दोनों ही डबल बॉन्डेड नाइट्रोजन है, तो इसका लोन पेयर कहीं नहीं जाएगा। पहली कंडीशन साइक्लिक, वेरी नाइस। दूसरी कंडीशन कॉन्जुगेटेड, वेरी नाइस। तीसरी कंडीशन प्लेनर, वेरी नाइस। चौथी कंडीशन चेक कर लेते हैं। पहली क्यों फुलफिल है, रिंग है। दूसरी क्यों फुलफिल है, double single double single double है। तीसरी क्यों फुलफिल है, ये जो कार्बन है इनका हाइब्रिडाइजेशन sp2 है और डबल बॉन्डेड वाले नाइट्रोजन पे दो सिग्मा और एक लोन पेयर है, लोन पेयर कहीं जा ही नहीं रहा, तो वो हाइब्रिडाइजेशन में काउंट हो जाएगा, sp2 आ जाएगा। चौथी कंडीशन देखना ध्यान से, ना तो ये जा रहा है ना ये जा रहा है कॉन्जुगेशन में, लेकिन ये पाई बॉन्ड तो आपस में खेल रहे हैं। तीन पाई बॉन्ड मतलब छह पाई इलेक्ट्रॉन मींस एरोमेटिक, ठीक है, इस तरीके से। क्लियर है बात, क्या बात कर रहे हो, बहुत बढ़िया। इधर आना जरा, अगर मैं इधर देखूं, देखो यहां पर इस बोरॉन के पास क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल है। ध्यान से देखना, बोरॉन के पास क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल है। और ऑक्सीजन के पास क्या क्या होते हैं बेटा, दो दो लोन पेयर होते हैं। क्या होते हैं, दो दो लोन पेयर होते हैं, लेकिन एक बार में एक ही जाता है, तो मैं दूसरा वाला लोन पेयर हटा रहा हूं, है ना, मैं सिर्फ एक ही लोन पेयर बना रहा हूं ऐसा। अब देखना, lone pair single double, lone pair single double, दोनों जगह से कॉन्जुगेशन। और ये देखो, जब कभी भी ध्यान सुनना, जब कभी भी कोई वैकेंट ऑर्बिटल हो और पास में लोन पेयर वाला हो, तो ये लोन पेयर वाला इसके साथ भी कॉन्जुगेशन करता है, मतलब ये लोन पेयर अपना इसको दे सकता है, है ना। इसका मतलब ये भी कॉन्जुगेशन में आ रहा है बोरॉन इसके साथ।
मतलब इसका क्लियर है क्या? सबसे पहला साइक्लिक दिख रहा है साफ साफ, कॉन्जुगेटेड दिखा दिया मैंने। तीसरा प्लेनर है कि नहीं है देखो, ये बोरॉन तो sp2 है, ऑक्सीजन के पास एक लोन पेयर कॉन्जुगेशन में जाएगा तो बाकी दो सिग्मा प्लस एक लोन पेयर बचेगा, मतलब sp2 आ जाएगा। और कार्बन तुम्हारे बेटा बचपन से ही sp2 होते हैं, तो तीसरी कंडीशन भी फुलफिल है। चौथी कंडीशन देखेंगे ध्यान से, कितने पाई इलेक्ट्रॉन हैं? एक पाई बॉन्ड के दो, और यहां एक लोन पेयर इसका जाएगा, एक लोन पेयर इसका जाएगा, तो छह पाई इलेक्ट्रॉन आएंगे जो रिंग में घूम रहे होंगे, मतलब एरोमेटिक आंसर आएगा इसका। ये बहुत ही बढ़िया सवाल है, ये सवाल बहुत प्यारा सवाल है, बहुत धमाधम सवाल है ये वाला, समझ गए? चलो भाई आगे बढ़े, पॉज करके नोट कर लेना। हम्म, अगला बताओ जरा बेटा, इसका नाम है इनऑर्गेनिक बेंजीन। ऑर्गेनिक बेंजीन तो आप जानते ही हो, इनऑर्गेनिक बेंजीन ये होता है। इनऑर्गेनिक बेंजीन क्या होता है बेटा? ऐसा दिखता है, ठीक। चेक करो जरा, नंबर वन साइक्लिक, बढ़िया रिंग दिख रही है। दूसरे नंबर पर क्या चेक करना होता है? कॉन्जुगेशन। देखो कॉन्जुगेशन में कैसे चेक करोगे? Double single double single double, alternate double हो गए। तीसरा सभी डबल बॉन्ड हैं, मतलब यहां सबका बोरॉन वाले सबका sp2 होगा और नाइट्रोजन वाले सबका भी sp2 होगा। क्यों? अब ये मत कहना सर बोरॉन के पास ये लोन पेयर है, बोरॉन चार बॉन्ड बनाएगा तो उस पे नेगेटिव आएगा, इसका मतलब ये नहीं कि उस पे लोन पेयर हो जाता है, है ना, ध्यान रखना। तो एक दो तीन चार बॉन्ड मतलब आठ इलेक्ट्रॉन तो ऑलरेडी है ना, ऑक्टेट कंप्लीट है। नेगेटिव चार्ज का मतलब लोन पेयर नहीं होता। कार्बन पर नेगेटिव चार्ज है तो लोन पेयर होता है, बोरॉन पे नेगेटिव में लोन पेयर नहीं होता। तो तीसरी कंडीशन फुलफिल। चौथी, कितने पाई बॉन्ड घूम रहे हैं? एक दो तीन पाई बॉन्ड का मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स, छह पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एरोमेटिक, ऐसा होता है। देखो अगर तुम्हारी ये तीनों कंडीशन फुलफिल है, ध्यान से सुनना जरा, इधर कॉन्सेप्ट सीख लो। अगर कंडीशन वन टू और थ्री तीनों फुलफिल हैं तो चौथी कंडीशन में चार का multiple anti aromatic, otherwise aromatic, ठीक है, क्लियर। चलो भाई आगे बढ़े, आगे बढ़ता हूं। चलो एप्लीकेशन देखेंगे अपन इसके। पहला एप्लीकेशन है टू कंपेयर डाइपोल मोमेंट। कराओ जरा फर्स्ट, कैसे कराओगे आप बताओ, कैसे कराओ, किसका कंपेयर कराना है? डबल बॉन्ड ओ का, है ना, एरोमेटिसिटी से रिलेटेड है, ध्यान से देखना जरा।
इधर बहुत आसान है, देखो जब कभी भी ऐसा दिया हो, जब कभी भी ऐसा दिया हो तो आप क्या करो, ये बॉन्ड ब्रेक कर लो, यहां माइनस आएगा, यहां प्लस आएगा, ये ब्रेक कर लो, यहां माइनस, यहां प्लस, ये वाला ब्रेक कर लो, यहां माइनस, यहां प्लस। अब आप रिंग को देखो, किसको? रिंग को देखना है, किसको देखना है? रिंग को। तो ये रिंग आप देखोगे तो ये रिंग कैसी दिखेगी? ऐसी दिखेगी, तीन की रिंग और प्लस, बाहर वाले से मतलब नहीं है। इसको देखो, यहां तीन की रिंग, यहां प्लस, इसको देखो, यहां पांच की रिंग, यहां प्लस। अब इन प्लस में स्टेबिलिटी कंपेयर करानी है, एरोमेटिसिटी। आप जानते हो एरोमेटिक सबसे ज्यादा स्टेबल, फिर नॉन एरोमेटिक, फिर एंटी एरोमेटिक, ठीक है। इस वाले के बारे में बताओ क्या है ये, देखना इस वाले में देखोगे ये कार्बन sp3 है, ये भी sp3 है, कोई भी एक sp3 आ गया मतलब नॉन एरोमेटिक हो गया ना, सीधा सीधा। ये देखो जरा, ये हम कर चुके हैं एरोमेटिक, और इस वाले में दो और दो चार पाई इलेक्ट्रॉन है, मतलब एंटी एरोमेटिक। बाकी तीनों कंडीशन फुलफिल थी, इसलिए मैंने सीधा चौथा सो, सोचा है। आप डायरेक्ट चौथा मत सोचने लगना, मेरे दिमाग में वन टू थ्री फुलफिल हो गई थी, फिर चौथे पे आया मैं। वन क्या है? साइक्लिक, टू क्या है? कॉन्जुगेटेड, थ्री क्या है? प्लेनर। फिर मैंने चौथा सोचा, चार पाई, दो पाई बॉन्ड है, चार पाई इलेक्ट्रॉन है ना। अब बताओ जरा, मैं इसका नंबरिंग कर देता हूं। इसको अपन वन बोल रहे हैं, इसको टू बोल रहे हैं, इसको थ्री बोल रहे हैं ना। तो वन टू थ्री के अकॉर्डिंग टू वाले का कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल है, क्लियर। टू वाले का कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा, क्यों? एरोमेटिक है। फिर वन वाले का और फिर थ्री वाले का, ये होता है। अब ध्यान रखना, अपन ने चार फैक्टर पढ़ लिए आज तक अपनी जिंदगी में। क्या क्या फैक्टर थे वो? एरोमेटिसिटी, रेजोनेंस, हाइपर, इंडक्टिव, और उसका सीक्वेंस मैंने लिख दिया है। पहले तुम्हें एरोमेटिसिटी सोचना है, फिर रेजोनेंस सोचना है, फिर हाइपर सोचना है, फिर इंडक्टिव सोचना है। अब कई लोग पता है क्या सोचेंगे, सर आपने लास्ट टर्न पे ये बताया था जितना ज्यादा कॉन्जुगेशन उतना ज्यादा स्टेबल, तो इसमें कॉन्जुगेशन ज्यादा है, इसमें कॉन्जुगेशन कम है। बात आपकी सही है, लेकिन ये बेटा एंटी एरोमेटिक है। अब एरोमेटिसिटी ऊपर आ गया, रेजोनेंस पहले नहीं सोचना, एरोमेटिसिटी पहले सोचना है, है ना। ध्यान रखना, ये गलती मत करना, कई लोग करते हैं सर इसमें कॉन्जुगेशन बहुत है, इसमें कॉन्जुगेशन कम है, ये वाला ज्यादा होना चाहिए, ऐसा थोड़ी होता है। फैक्टर सोचो क्या है, एरोमेटिसिटी पहले लगानी है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा? सेकंड वाले की ज्यादा। इसका मतलब ये वाला बॉन्ड टूटना चाहेगा ना, क्यों? बॉन्ड टूटने के बाद एरोमेटिक बन रहा है, बॉन्ड टूटने के बाद एरोमेटिक बन रहा है बेटा, और अगर ये एरोमेटिक बन रहा है इसका मतलब ये बहुत बढ़िया मजेदार बात हो गई है ना। तो अगर ये बॉन्ड टूटकर एरोमेटिसिटी आ रही है, इसका मतलब क्या है, ये बॉन्ड टूटना चाहेगा चाहेगा चाहेगा, इसका मतलब पोलैरिटी क्रिएट होगी होगी होगी, मतलब सेकंड वाले का डाइपोल मोमेंट ज्यादा होगा ज्यादा होगा ज्यादा होगा, ठीक है, समझ रहे हो बात को। तो सेकंड वाले का डाइपोल मोमेंट सबसे ज्यादा होगा। अब आ जाओ जरा, अब देखो जरा, इधर नॉन एरोमेटिक, इधर एंटी एरोमेटिक। ये बॉन्ड टूटने के बाद ये एंटी एरोमेटिक बन रहा है, मतलब गंदी बात है, एंटी एरोमेटिक नहीं बनाना है, तो ये बॉन्ड टूटना नहीं चाहेगा, बॉन्ड आसानी से टूटना नहीं चाहेगा। इसका मतलब तीन वाले का डायपोल मोमेंट कम है, वन वाले का उससे ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। मतलब डायपोल मोमेंट का अगर मैं आज के बाद क्राइटेरिया आपको बताऊं जो आपको सोचना है, किसमें, सी डबल बॉन्ड ओ के लिए बात कर रहा हूं, dipole moment is directly proportional to stability of carbocation, stability of carbocation. और कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी कैसे कंपेयर कराओगे, एरोमेटिसिटी की हेल्प से, aromatic, non aromatic, anti aromatic, ऐसा, ठीक है। तो ये मैंने बहुत ही धुआंधार बात लिख दी आपके लिए। क्या, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन ज्यादा, डायपोल मोमेंट ज्यादा, बॉन्ड तोड़ लो आप, समझ गए। चलो भाई आगे बढ़े, चलेंगे आगे। अगला है टू कंपेयर एसिडिक स्ट्रेंथ। कैसे कराओगे बेटा, एसिड क्यों होता है बताओ, कोई भी एसिड, एसिड क्यों होता है, H प्लस निकालता है, यही होता है ना, H प्लस निकालता है। निकलवा दो जरा इनसे H प्लस निकलवाओ तो जरा, ए H प्लस निकाल, H प्लस निकालेगा, ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। H प्लस निकालने के बाद क्या बनेगा, यहां बनेगा ऐसा एनायन, यहां बनेगा ऐसा एनायन, और यहां बनेगा ऐसा एनायन। कौन सा वाला एरोमेटिक है, कौन सा नॉन एरोमेटिक, कौन सा एंटी एरोमेटिक। देखो ये sp3 है तो ये सीधे सीधे नॉन एरोमेटिक, इसमें दो और दो चार पाई इलेक्ट्रॉन मतलब एंटी एरोमेटिक, दो दो चार दो छह pi electron aromatic. Negative charge अगर होता है कार्बेनाइन में दो इलेक्ट्रॉन काउंट होते हैं। अब मुझे बताना, नंबर कर लेते हैं, वन टू थ्री। स्टेबिलिटी बता दो, क्या स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा है, थ्री की ज्यादा एरोमेटिक, फिर वन नॉन एरोमेटिक, फिर टू एंटी एरोमेटिक, सही है। अब मुझे एक बात बताओ, स्टेबिलिटी ज्यादा का मतलब क्या है, सेंस क्या है इस चीज का, लॉजिकली सोचो जरा, क्या है ये स्टेबिलिटी का मतलब। अगर एनायन स्टेबल बन रहा है मतलब H प्लस आसानी से निकल गया होगा, सही ना। अगर एनायन बेटा, अगर एनायन स्टेबल बन रहा है मतलब H प्लस आसानी से निकल गया होगा, H प्लस आसानी से निकल गया होगा, इसका मतलब क्या है, ज्यादा एसिडिक होगा। मींस हम क्या लिखेंगे, थर्ड वाला ज्यादा एसिडिक है, फिर वन वाला, और सबसे कम एसिडिक टू वाला। निकलना नहीं चाह रहा टू में, क्यों, एंटी एरोमेटिक आ रहा है, है ना। मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ ये आएगा, समझ रहे हो, ऐसे सोचना है आपको। तो मैं एक लाइन में भविष्य के लिए आपका पॉइंट क्या लिख दूं, acidic strength is directly proportional to क्या, stability of carbanion, stability of C negative carbanion, है ना।
ये सोचना है आपको। क्लियर है? बहुत बढ़िया, नोट कर लो पॉज करके अच्छे से। आगे बढ़ रहा हूं। अगला है to compare reactivity of silver nitrate. Silver nitrate की बेटा रिएक्शन होती है। अब आप बोलोगे सर जीओसी और यहां पे रिएक्शन आ गई, कुछ ज्यादा टेंशन नहीं लेनी, छोटी मोटी रिएक्शन है। देख लो एक बार रिएक्शन समझाता हूं पहले क्या होता है। आर एक्स जो होता है उसका बॉन्ड टूटता है बेटा आर प्लस और एक्स माइनस में। क्यों? हेलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो ये बॉन्ड ऐसे टूटेगा, एक्स इलेक्ट्रॉन लेके भाग जाएगा, हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग है ना। अब ये जो एक्स माइनस है, सिल्वर नाइट्रेट क्या देगा? सिल्वर नाइट्रेट एजी प्लस देगा। ये इसके साथ एजीएक्स बना लेगा और एजीएक्स के वेरियस पीपीटी होते हैं। जैसे अगर तुम्हारा, अगर तुम्हारा एक्स क्लोरीन है तो एजीसीएल बनेगा, एक्स ब्रोमीन है तो एजीबीआर बनेगा, एक्स आयोडीन है तो एजीआई बनेगा। इनके कलर अभी से याद कर लो, भविष्य में जरूरत पड़ेगी। ये जो एजीसीएल है ये होता है व्हाइट पीपीटी, ये होता है पेल येलो, पेल येलो, और ये होता है डार्क येलो, डार्क येलो, ठीक है, इस तरीके से। अब ध्यान से सुनना, रिएक्टिविटी बतानी है तुम्हें, रिएक्टिविटी बतानी है। पीपीटी जितना जल्दी बने, ध्यान सुनना, पीपीटी जितना जल्दी बने, पीपीटी जितना जल्दी बने उतनी अच्छी रिएक्टिविटी है। मतलब जितना जल्दी पीपीटी बने उसको कैसे कनेक्ट कर सकते हो, जितना जल्दी एक्स माइनस निकले, और जितना जल्दी एक्स माइनस निकले मतलब उतना उसकी रेट ऑफ रिएक्शन होगी। मींस ये जो यहां दिख रहा है छोटू सा बैठा हुआ है आर प्लस, बेटा ये जो आर प्लस दिख रहा है छोटू सा, ये ये आर प्लस के बारे में सोचना है। आर प्लस जितना ज्यादा स्टेबल बनाएगा मतलब आसानी से एक्स को निकाल रहा होगा, और एक्स नेगेटिव बनने का ही मतलब पीपीटी बनना हुआ है ना। मींस इसकी स्टेबिलिटी पे डिपेंड करता है। तो मैं क्या करूंगा, ये बॉन्ड तोड़ दूंगा, देखना ये बॉन्ड तोड़ दूंगा ऐसे, यहां प्लस बना दूंगा, यहां माइनस बना दूंगा, इस तरीके से। ये बॉन्ड आप ऐसे तोड़ो कि बेटा ले जाए इलेक्ट्रॉन, मुझे प्लस दे दे, ठीक है। तो कैसा दिखेगा ये, ये दिखेगा बेटा ऐसा, ये कैसा दिखेगा, ये दिखेगा बेटा ऐसा, और ये कैसा दिखेगा, ये दिखेगा बेटा ऐसा। अब बताओ कौन सा वाला कार्बोकेटाइन ज्यादा स्टेबल है? अरे अपन ने पीछे भी सीखा था तो डाइपोल मोमेंट में भी तो ये आए थे, है ना। देखना, इसको वन लिख रहा हूं, इसको टू लिख रहा हूं, इसको थ्री लिख रहा हूं, ठीक है। तो स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा, टू वाला। ये देखो ये नॉन एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है, ये एंटी एरोमेटिक है, ठीक है। टू वाला ज्यादा स्टेबल, फिर वन आएगा, फिर थ्री आएगा, क्लियर। टू ज्यादा, फिर वन, फिर थ्री। अब मुझे एक बात बताओ, कार्बोकेटाइन ज्यादा स्टेबल है, इसका मतलब बॉन्ड आसानी से टूट गया, हैलाइड आयन जल्दी बन गया, हैलाइड आयन सिल्वर आयन के साथ कंबाइन होकर पीपीटी बना लेगा, है ना। मतलब मैं एक बात सीधा सीधा साफ तौर पे ये लिख दूं, पहले मैं आंसर बता दूं, रिएक्टिविटी का आंसर क्या है। रिएक्टिविटी, रिएक्टिविटी का आंसर है टू वाले की ज्यादा, फिर वन आएगा, फिर थ्री आएगा। ये क्या लिखा, two one three, stability of these carbocations, है ना। रिएक्टिविटी किसकी ज्यादा? अरे यार सीधी सी बात है, एरोमेटिक बन रहा है ना तो रिएक्टिविटी ज्यादा ही होगी ना, हेलोजन जल्दी निकल जाएगा, हेलोजन जल्दी निकलना मतलब पीपीटी आना, है ना। चलो भाई ये हो गया। अब इन फ्यूचर आप कैसे कंपेयर कराओगे, reactivity is directly proportional to stability of carbocation, of carbocation, ठीक है। तो आपको किससे कंपेयर कराना है बेटा, reactivity is directly proportional to stability of carbocation. ये चीज आप अगर सीख गए, दिख रहा है आपको सही, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन दिख रहा है, हाँ सही दिख रहा है। अगर ये चीज आप सीख गए मतलब मजा आ गया। कार्बोकेटाइन बनाओ एकदम मस्त, स्टेबिलिटी चेक कर लो, ठीक है। आगे बढ़े, अगला है बेटा to compare reactivity towards acid. अब एसिड तुम्हें यहां क्या दिखेंगे, एच एक्स ले लो या एच टू एस ओ फोर ले लो या एच थ्री पी ओ फोर ले लो, आपको एसिड यहां पर दिख जाएंगे। या ऐसा लिखा हो एच थ्री ओ पॉजिटिव, मतलब H plus in presence of water, ऐसा लिखा लिख सकते हैं ना। लेकिन आपको यहां पर एच थ्री ओ पॉजिटिव ना देंगे, क्यों, ये पहले से अल्कोहल है, ठीक है। तो ये ले लो बस, ये तीन ध्यान रखना, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, इन सब का काम क्या है। देखो ये सारे के सारे क्या देते हैं, एच प्लस देते हैं, मतलब आप इन तीनों में से कोई भी ले लो, सोर्स ऑफ एच पॉजिटिव है। अब मैं आपको एक बेसिक रिएक्शन बताता हूं, क्या आर ओ एच जो इन तीनों में से कोई भी लोगे एच प्लस देगा, तो क्या होता है, ध्यान से सुनना, ये ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, एच प्लस के पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो ये इसको इलेक्ट्रॉन दे देता है, ये बना लेता है R O H two positive. अब ऑक्सीजन पर पॉजिटिव अनस्टेबल होता है तो इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर भाग जाता है, भाग जाता है, इसका मतलब क्या छोड़ जाता है पीछे निशानी के तौर पर, आर प्लस छोड़ जाता है और वाटर भाग गया, आर प्लस छोड़ जाता है। अब जितना ज्यादा ये स्टेबल होगा उतना ही ज्यादा ये रिएक्टिव होगा, मतलब अगर ये मोर स्टेबल कैटायन बन रहा है, ठीक है, तो ये अल्कोहल क्या होगा, मोर रिएक्टिव, मोर रिएक्टिव, बस ये ध्यान रखना है। मींस एल्कोहल की रिएक्टिविटी किस बात पे डिपेंड करती है कि कार्बोकेटाइन उसका कितना जल्दी बन रहा है, कितना स्टेबल बन रहा है ना। जल्दी तभी बनेगा जब स्टेबल बनेगा, ठीक है। अब ध्यान से देखना क्या करना है आपको इस टाइप के सवाल के लिए, OH हटाओ प्लस लगाओ, यही हो रहा है, देखो OH हट रहा है प्लस आ रहा है, OH हटाओ प्लस लगाओ, OH हटाओ प्लस लगाओ, ऐसे लगाओगे। अब यहां पर देखना बेटा क्या आएगा, ये प्लस आएगा, ध्यान से देखना, ठीक है, यहां ये प्लस आएगा और यहां ये प्लस आएगा। कितनी बार कर चुके हो भाई ये, एक बार और आ गया। देखो ये है बेटा नॉन एरोमेटिक, ये एरोमेटिक, ये एंटी एरोमेटिक। क्या करोगे? स्टेबिलिटी, जैसे ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया। क्या लिखोगे? स्टेबिलिटी क्या आएगी? टू की ज्यादा, फिर क्या आएगा वन, फिर क्या आएगा थ्री। ठीक है, अब मैं लिख रहा हूं रिएक्टिविटी, ये तो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन आ गई, रिएक्टिविटी भी सेम क्या आएगी, यही टू, फिर वन और फिर थ्री। भविष्य के लिए पॉइंट याद करो, क्या? Reactivity of ROH, reactivity of ROH is directly proportional to stability of carbocation, stability of carbocation. बेटा ऐसे करेंगे, ये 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 ऐसे करेंगे, समझ गए? OH हटाओ, प्लस लगाओ, चेक करो। ये बेसिक रिएक्शन मैंने समझा दी। आगे बढ़ते हैं बेटा, लास्ट एप्लीकेशन इसका, लास्ट एप्लीकेशन पे आ गए अपन। क्या? To compare rotational energy barrier. अब इस वाले टॉपिक को अच्छे समझना। रोटेशनल एनर्जी बैरियर का मतलब क्या है? इस वाले डबल बॉन्ड को ब्रेक करना है। किसको? ऐसे लिख देते हैं, इसको घुमाना है। इसको क्या करना है तुम्हें? घुमाना है, घुमाना है ऐसा, है ना, आपको इसे घुमाना है। घुमाने का मतलब बॉन्ड टूटना। बॉन्ड कैसे कैसे टूट सकता है वो सोच लो। बॉन्ड ऐसे टूट सकता है कि ये बॉन्ड ऐसे टूटे, अगर ऐसे टूटेगा तो मैं यहां बना रहा हूं, ध्यान से देखना। अगर घुमाया और बॉन्ड ऐसे टूटा तो आपका यहां प्लस आएगा, यहां माइनस आएगा, ये डबल आएगा। क्लियर? अगर कोई बोले नहीं हमें ऐसे नहीं तोड़ना, हमें ऐसे तोड़ना, तो ऐसे तोड़ोगे तो इसका ऐसा दिखेगा, देखो इस वाले का ऐसा दिखेगा। अगर तुम बॉन्ड को नीचे की तरफ तोड़ते हो तो बेटा ऐसा दिखने वाला है, देखो ऐसे, तो यहां माइनस यहां प्लस। क्लियर? या तो ऐसे टूटेगा तो ऐसा बनेगा, ऐसे टूटेगा तो ऐसा बनेगा। ठीक है, अब ध्यान से देखना, इसको भी तोड़ लो, इसके भी दो तरीके हो सकते हैं। या तो बॉन्ड ये ऐसे टूटे, घुमाना है मतलब बॉन्ड कैसे टूटेगा, ऐसे टूट सकता है। अगर बॉन्ड ऐसे टूटे तो कैसा दिखेगा, डबल, ऐसा ऐसा, यहां माइनस यहां प्लस, यही दिखेगा। अगर तुम्हारा बॉन्ड ऐसे ना टूटे, उल्टा टूटे, ऐसे टूटे तो कैसा दिखेगा, देखो, ठीक है, ऐसा, यहां माइनस और यहां प्लस, ये हो सकता है। अब मुझे एक बात बताओ, यहां पर आपके पास चार्ज डेवलपमेंट हो गया। अब तुम हर कंपाउंड, हर रिंग को चेक करो, कैसे, ध्यान से देखना। अब तुम हर एक रिंग को चेक करो, इसको चेक करो, पांच की रिंग में नेगेटिव एरोमेटिक होता है, चार की रिंग में पॉजिटिव एंटी एरोमेटिक होता है। ये हम कर चुके हैं अभी पीछे क्वेश्चन, है ना, ये चेक कर लो आप। ये वाली रिंग क्या है, एरोमेटिक है। देखो कौन सी वाली रिंग की बात कर रहा हूं मैं, इसकी, ये ये रिंग क्या है तुम्हारी, एरोमेटिक है। और ये वाली रिंग क्या है, ये वाली ये वाली रिंग क्या है? एंटी एरोमेटिक है ना, एंटी एरोमेटिक है ना। इसी तरीके से चेक करो, ये वाली रिंग क्या है? पांच की रिंग में प्लस, इतना देखना बस हिस्सा है ना, पांच की रिंग में प्लस क्या है? एंटी एरोमेटिक है। और ये वाली रिंग क्या है? ये भी, सॉरी, ये एरोमेटिक है, है ना। इधर आ जाओ, ये वाली रिंग क्या है? पांच की रिंग, ये पांच की रिंग में नेगेटिव एरोमेटिक है, पांच की रिंग में नेगेटिव एरोमेटिक अल्टरनेट डबल के साथ, और तीन की रिंग में पॉजिटिव, ये भी एरोमेटिक है, ये भी एरोमेटिक है, ठीक। यहां आ जाओ, पांच की रिंग में पॉजिटिव क्या होता है? एंटी एरोमेटिक, और तीन की रिंग में नेगेटिव, ये भी एंटी एरोमेटिक है। अब ध्यान से सुनना, ये मैंने लिख लिया बॉन्ड ब्रेक करके। अब बॉन्ड कैसे ब्रेक होना चाहेगा बेटा, ध्यान से, बॉन्ड कैसे ब्रेक होना चाहेगा, बहुत ध्यान से देखेंगे। ये जो रिंग है, जब बॉन्ड टूट रहा है तो दोनों एरोमेटिक होनी चाहिए, दोनों रिंग एरोमेटिक होनी चाहिए अगर बॉन्ड तोड़ रहे हो तो। देखो इसको तुमने ऐसा तोड़ा और ऐसे तोड़ा, कैसे भी तोड़ लो, कोई ना कोई एक रिंग एंटी एरोमेटिक और कोई ना कोई एक एरोमेटिक होगी, क्योंकि सिमेट्रिकल है, ठीक। कैसे भी तोड़ लो, कोई ना कोई एक रिंग एंटी एरोमेटिक या एरोमेटिक होगी, ठीक है। मान लो मैंने इन दोनों में से ये चॉइस हटा दी, ये चॉइस ले ली, ठीक। इनमें, इनमें बताओ, ये दोनों एरोमेटिक हैं, ये एंटी एरोमेटिक हैं, तो बेटा ये वाली चॉइस ना लेके स्टेबिलिटी वाली चॉइस को प्रेफरेंस देंगे, मतलब ये चॉइस लेंगे। इसका मतलब इस बॉन्ड को तोड़ने पर कैसे, उल्टा ऐसे ऊपर की तरफ तोड़ने पर ये चॉइस डेवलप हो रही है और इसमें दोनों रिंग एरोमेटिक आ रही हैं। यहां पर कोई ना कोई एक रिंग एंटी एरोमेटिक और एक एरोमेटिक थी, इसका मतलब ये वाला कंपाउंड ज्यादा स्टेबल है इस वाले कंपाउंड से। सुनना ध्यान से, ये कंपाउंड ज्यादा स्टेबल है इस वाले कंपाउंड से, क्लियर। मतलब ये बॉन्ड टूटना चाहेगा तभी तो स्टेबल बनेगा, सही है ना भाई, ये बॉन्ड टूटना चाहेगा ना। अगर मैं यहां पर x किलो कैलोरी लिखूं एनर्जी और यहां पर एनर्जी y किलो कैलोरी लिखूं, तो कौन सी एनर्जी कम है? X कम है, y ज्यादा है। X कम क्यों है? क्योंकि ये बॉन्ड आसानी से टूटेगा। क्यों टूटेगा? क्योंकि ये स्टेबल आ रहे हैं, ठीक। तो यही होती है आपकी रोटेशनल एनर्जी बैरियर, मतलब energy to break pi bond between two rings, ऐसा समझ गए। तो y ज्यादा आएगी, x आपकी कम आएगी। ये मैंने x लिया, ये y लिया, समझ गए। इस तरीके से करना है। अब मैं आपको लास्ट में एक सवाल और बताना चाहता हूं जो जेई में आ चुका है, वो भी कर ही लो साथ ही में, है ना। इसको हटा देता हूं, है ना।
ध्यान से देखना जरा, एक क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूं, जेई का सवाल है, अच्छे से कर लो। सवाल कुछ इस प्रकार है, ठीक है, ध्यान से देखना, क्वेश्चन लिख रहा हूं। Which of the following, which of the following is unstable at room temperature? कौन सा रूम टेम्परेचर पे अनस्टेबल है? तो ध्यान रखना कौन से वाले अनस्टेबल होते हैं, कभी ऐसा वर्ड यूज करे, एंटी एरोमेटिक पहचानना है तुम्हें, है ना, एंटी एरोमेटिक अनस्टेबल होते हैं रूम टेम्परेचर पे। देखो मतलब इनमें से तुम्हें क्या पहचानना है, एंटी एरोमेटिक पहचानने का है, ठीक है। ऑप्शन में चेंज कर देता हूं एक आध, किसी को आंसर याद होगा तो गलत हो जाएगा उससे। एक दो यहां ले लेता हूं मैं ऐसा, तीन चार। चलो बताओ फटाफट से आंसर बोल दो क्या है, चेक कर लें। ये जो कीटोन बना रखे हैं इसको तो अपन जानते हैं, ब्रेक करके ऐसे माइनस प्लस, ठीक है, इसको ब्रेक कर लो माइनस प्लस, इसको ब्रेक कर लो माइनस प्लस, ठीक है। अब आप मुझे चेक करके बताओ फटाफट, ठीक है। चलो बताओ, पॉज करो, ट्राई करो, आंसर आना चाहिए इसका। पॉज करो, ट्राई करो, आंसर बिल्कुल सही आना चाहिए, तभी मजा आएगा भाई। मतलब सीख गए आप एरोमेटिसिटी आज के दिन ही, है ना। अच्छे से देख लो भाई, सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से रिवाइज किया करो, ऑर्गेनिक घर तक आ जाएगी तुम्हारे, ठीक। चलो मैं बता रहा हूं, आप लोगों ने कर लिया होगा। चलो मैं क्या लिखूंगा, पांच की रिंग में प्लस है यहां पर, यहां पांच की रिंग में प्लस है ना, ऊपर वाले से तो वैसे ही मतलब नहीं, मतलब ये एंटी एरोमेटिक हो जाएगा। ये क्या है यहां पर, तीन की रिंग में प्लस है, ऊपर मैं ओ नेगेटिव नहीं लिख रहा हूं, है ना, वो अंडरस्टूड है, एरोमेटिक हो जाएगा। यहां पर, यहां प्लस है, क्या हो जाएगा, ये एरोमेटिक हो जाएगा। और ये फोर एनुलिन क्या होता है, ये एंटी एरोमेटिक, क्या होता है ये एंटी एरोमेटिक, क्या होता है ये एंटी एरोमेटिक, ऐसा ये एरोमेटिक, ये एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक, देख लो, ठीक है। यहां पर मैंने लिखा नहीं, चलो मैं लिख देता हूं, यहां ओ नेगेटिव आएगा, ठीक है। हमें रिंग के बारे में सोचना है, हमें रिंग के बारे में सोचना है, बाहर से मतलब नहीं है, है ना। तो आंसर क्या आएगा, वन एंड फोर, सही है। ये ध्यान रखना, अनस्टेबल एट रूम टेम्परेचर वाले क्या होते हैं, ये, ये एंटी एरोमेटिक ये वाले हैं।
अनस्टेबल एट रूम टेम्परेचर, ठीक है। तो बेटा ये सब कहानी थी आज की आपकी एरोमेटिसिटी की, ठीक। काफी चीजें हमने इसमें पढ़ ली, बहुत सारे कॉन्सेप्ट कवर किए। अब मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं जो मेरे दिल में थी बहुत दिनों से, मैं आपसे कहना चाह रहा था लेकिन कह नहीं पा रहा था। आज मैं जाते जाते सोच रहा हूं अपने दिल की बात कह के ही जाऊं। आप सभी लोगों को बहुत बड़ा वाला थैंक यू एरोमेटिसिटी का टॉपिक हमसे पढ़ने के लिए, बहुत बड़ा वाला थैंक यू, ठीक है, एरोमेटिसिटी हमसे पढ़ने के लिए और ऑर्गेनिक को अपने घर तक बुलाने के लिए, है ना। चलो फिर अपन नेक्स्ट टाइम पे मुलाकात करेंगे। आप अच्छे से अपने नोट्स बना लो बढ़िया तरीके से, क्योंकि आपको फिर भविष्य में दिक्कत नहीं आएगी अगर आपने छोटी-छोटी चीज़ें कवर कर ली। बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें अगर आपकी कवर हो जाती है ना, तो ऑर्गेनिक आपकी एकदम स्मूथ चलती है, बहुत स्मूथ चलती है, मजा आ जाता है एकदम, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.